हे दोस्तों, filmy Talk के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपसे बात करते हैं Bollywood, Hollywood, South Hindi dubbed और कुछ बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में।
क्या ये तुम्हारी जेब में गन है?
नहीं, एक नहीं दो है।
क्या?
तो अगर आपको भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में उस घंटे को भी दबाएं ताकि नई वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहली और बड़ी खबर यह है कि डिज्नी ने कई बड़ी फिल्मों की इंडिया रिलीज डेट कंफर्म कर दी है। इस लिस्ट में आप डिज्नी की उन सभी बड़ी फिल्मों का नाम देख सकते हैं जिनकी नई रिलीज डेट अनाउंस की गई है। इस साल एक और फिल्म रिलीज होगी, eternals. बाकी अगले साल 2022 में Doctor Strange 2, Thor Love and Thunder, Lightyear, Wakanda Forever, Blade. ये काफ़ी अच्छी खबर है कि blade रिबूट को भी 2022 में ही रिलीज किया जाएगा। उसके अलावा the marvels और अवतार 2 भी 2022 में ही रिलीज होगी। हर साल की तरह इस साल भी डिज्नी की तरफ से यही कहा गया है कि अवतार 2 अगले साल रिलीज होगी, जो कि आप पिछले कई सालों से सुनते आ रहे हैं। तो क्या सच में अवतार 2 अगले साल रिलीज होगी? तो जी हाँ, जहां तक मुझे लगता है अब इस फिल्म को आगे पोस्टपोन नहीं किया जाएगा। तो अब आप मान के चलें कि अवतार 2 2022 में ही रिलीज होगी। डिज्नी की इतनी सारी फिल्मों में से आप किस फिल्म के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। क्या नितेश तिवारी की मोस्ट एंटिसिपेटेड फिल्म Ramayana में भगवान राम का रोल रणबीर कपूर प्ले करेंगे? देखो, अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ है कि नितेश तिवारी की इस फिल्म में भगवान राम का रोल कौन प्ले करेगा, लेकिन इस बात को लेकर film director Nitesh Tiwari, actor Hrithik Roshan और रणबीर कपूर के बीच एक मुलाकात हुई है, जहां इस भारी भरकम प्रोजेक्ट को लेकर काफी कुछ डिस्कस किया गया है। लेकिन इन तीनों के बीच क्या बातें हुई हैं अभी कुछ बाहर नहीं आया है। क्या रणबीर कपूर सच में भगवान राम का रोल प्ले करेंगे या फिर महेश बाबू की तरह ये न्यूज़ भी फेक होगा? अभी फाइनल अपडेट नहीं आया है, पर इतनी खबर तो जरूर आई है कि इन तीनों के बीच एक मुलाकात हुई है। देखते हैं कि ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब तक होता है। हम आपके हैं कौन, विवाह और मैंने प्यार किया जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों के डायरेक्टर सूरज बड़जात्या ने अपनी अगली फिल्म की अनाउंसमेंट कर दी है। इस फिल्म में कई बड़े कलाकार नजर आएंगे, जैसे कि अमिताभ बच्चन। जी हाँ, पहली बार बिग बी सूरज बड़जात्या की फिल्म में नजर आएंगे। उसके अलावा अनुपम खेर, बोमन ईरानी और प्रीति चोपड़ा भी इस फिल्म में एक अहम रोल में नजर आएंगे। फिल्म का नाम है ऊंचाई, जिसकी शूटिंग स्टार्ट हो गई है। खबर है कि इस फिल्म को 2022 में ही रिलीज किया जाएगा। अगले खबर की बात करें तो प्रभास की 25वीं फिल्म की अनाउंसमेंट आने वाले 7 अक्टूबर को होने वाली है।
जी हां, प्रभास की एक और फिल्म की अनाउंसमेंट इसी थर्सडे को होने वाली है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस फिल्म को कौन डायरेक्ट करेगा। अब प्रभास की इस फिल्म के लिए कई डायरेक्टरों का नाम सामने आ रहा है, लेकिन इस लिस्ट में जो सबसे टॉप पर हैं वो हैं संदीप रेड्डी वांगा। पिछले एक दो साल से ही ये खबर काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रही है कि प्रभास की किसी एक फिल्म को संदीप रेड्डी वांगा ही डायरेक्ट करेंगे। तो क्या ये वही फिल्म होगी? अब तो ये सात अक्टूबर को ही पता चलेगा। मोहनलाल ने अपनी much awaited mystery thriller film Twelfth Man की शूटिंग कंप्लीट कर ली है। इस फिल्म को भी जीतू जोसेफ ने डायरेक्ट किया है। बहुत ही जल्द फिल्म का टीजर ट्रेलर रिलीज किया जाएगा। और फाइनली भुवन बाम की मच अवेटेड सीरीज Dhindora का ट्रेलर रिलीज किया गया है। पहले जब इस सीरीज का फर्स्ट लुक आया था, मुझे लगा था कि ये सीरीज वैसे ही होगी जिस तरह से बीबी की वाइन्स की वीडियो आती है, लेकिन नहीं, इस सीरीज में तो भाई एक अलग ही तरह की कॉमेडी देखने को मिल रही है। सही बताऊं तो ट्रेलर को देखकर दिल खुश हो गया और मैं इस सीरीज को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं। आपको Dhindora का ट्रेलर कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। ये सीरीज बीबी की वाइन्स के यूट्यूब चैनल पर 14 अक्टूबर से आने वाली है। साथ ही most anticipated series house of the dragon का भी टीजर रिलीज किया गया है। टीजर में ज्यादा कुछ नहीं है, यहाँ आप सीरीज के मेन कैरेक्टरों को देखते हैं। लेकिन अब जब ये सीरीज गेम ऑफ थ्रोन्स की प्रीक्वल है तो भाई इसका तो नाम ही काफी है। सीरीज को 2022 में ही रिलीज किया जाएगा, लेकिन अभी रिलीज डेट कंफर्म नहीं की गई है। और एचबीओ ने अपनी अपकमिंग सीरीज पीस मेकर का भी एक नया क्लिप रिलीज किया है। इसके अलावा रयान रेनॉल्ड्स की sci fi action comedy film Free Guy बहुत ही जल्द हिंदी में आने वाली है। इस फिल्म को 15 अक्टूबर को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज किया जाएगा। तो आप इन फिल्मों और सीरीज में से किस फिल्म और सीरीज के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पर जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।